आज मैं बनाऊंगी चौमासा के लिए बहुत ही टेस्टी एकदम डिफरेंट तरीके से मज़ेदार सब्जी कॉर्न पनीर तवा फ्राई। सब्जी के लिए ना हमें ग्रेवी अलग से बनानी है तो ये सब्जी जल्दी से बन भी जाती है। साथ में हम बिना बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा के गेहूं के आटे की नान बनाएंगे जो एकदम सॉफ्ट बनती है। और सब्जी के लिए Paneer भी हम घर पर बनाएंगे जो हम बिना नींबू के रस और बिना विनेगर बनाएंगे, फिर भी ये Paneer एकदम सॉफ्ट बनता है। तो आप भी इस तरह का कॉम्बो रेसिपी डिनर के लिए एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना।
जय Jinendra, welcome to my Jain recipe. मैं हूं जीनल। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए, उससे मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। कॉर्न पनीर तवा फ्राई बनाने के लिए सबसे पहले हम Paneer बनाएंगे। तो मैंने यहाँ आधा लीटर फुल फैट दूध गर्म करने के लिए रख दिया है। अब मीडियम टू हाई फ्लेम पर दूध में उबाल आने देंगे। तब तक यहाँ मैंने आधा कप दही लिया है और दही को हम इस तरह चम्मच से थोड़ा मैश कर लेंगे, यानी दही हमें एकदम स्मूथ कर लेना है। तो देखिए दही हमें बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है और दही हम रूम टेम्परेचर वाला यूज़ करेंगे। अगर फ्रिज से निकाला हुआ है तो दही ज़्यादा यूज़ करना पड़ेगा। तो देखिए दूध इस तरह गर्म हो जाने के बाद हम एक दो चम्मच दही ऐड करेंगे और चम्मच से चलाते रहेंगे। एक साथ में दही हमें ऐड नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा दही ऐड करते जाना है और चम्मच से मिक्स करते जाना है। अब गैस की फ्लेम हम स्लो रखेंगे। तो ये जैसे जैसे हम दही दूध में ऐड करते जाएंगे वैसे ये दूध फटता जाएगा। तो हमें इसी तरह दही थोड़ा-थोड़ा ऐड करना है। तो देखिए दूध फटने की शुरुआत हो गई है। तो अब हम एक दो चम्मच दही ऐड करते जाएंगे और चम्मच से मिक्स करते जाएंगे। तो देखिए इस तरह पानी और छेना अलग हो गया है। तब हम गैस बंद कर देंगे और तुरंत इसे हमें छन्नी में डाल देना है, जिससे पानी और छेना अलग हो जाएगा। बहुत ज़्यादा टाइम तक हमें इसमें रखना नहीं है, नहीं तो ये Paneer फिर चुई हो जाएगा। और ये Paneer को हमें ना दूसरे पानी से वॉश करने की ज़रूरत भी नहीं है। इस तरह हल्का हल्का चम्मच से प्रेस कर देंगे और पानी को सेपरेट कर देंगे। सिर्फ हमें इस तरह की छन्नी में Paneer को एक साथ में कर देना है, जिससे पीस करने में आसान रहेगा। तो अब ये पानी को अलग निकाल देंगे और दूसरे टोप के ऊपर हम छन्नी को रख देंगे। और इसे हमें फ्रिज में रखने की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट के लिए ऐसे ही रहने देंगे और हल्का हल्का प्रेस करेंगे। अब पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रहने देंगे। और जो ये पानी निकला था उससे आप रोटी या पराठे का आटा लगा सकते हो। अब आज हम जो नान बनाएंगे उसके लिए मैंने यहाँ डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है, आधी टीस्पून नमक और एक टीस्पून पिसी हुई चीनी ऐड करेंगे और साथ में दो टीस्पून ऑयल ऐड करेंगे और आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऑयल की जगह आप चाहो तो घी का भी यूज़ कर सकते हो। देखिए सब मिक्स हो जाने के बाद इसे हम साइड में रख देंगे और एक टोप में हम आधा कप दूध गर्म करने के लिए रख देंगे और इसमें हम एक से दो चम्मच दही ऐड करेंगे। तो दूध गर्म हो जाने के बाद फिर हम दही ऐड करेंगे और दही ऐड करने के बाद इस तरह चम्मच से मिक्स करते जाएंगे, जिससे ये भी दूध फट जाएगा। तो जैसे दूध फटने की शुरुआत होगी वैसे ही हम तुरंत गैस बंद कर देंगे। तो देखिए यहाँ मैंने दो से तीन चम्मच सारा दही ऐड कर दिया है। तो आप देख सकते हो कि दूध फटने की शुरुआत हो गई है और इसी स्टेज पे हम तुरंत गैस बंद कर देंगे, क्योंकि हमें दूध ज़्यादा फाड़ने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह हल्का फटने लगे तब गैस बंद कर देंगे और इसी से हम नान के लिए आटा लगाएंगे। तो तुरंत हम आटे में ये मिक्सचर ऐड कर देंगे और गरम है इसलिए हम पहले एक बार चम्मच से मिक्स कर लेंगे, जिससे ये गरम नहीं लगेगा। अब हल्का ठंडा हो जाने के बाद आटा हम हाथ से लगाएंगे तो एक बार अच्छे से मसल कर मिक्स कर लेंगे। अब ज़रूरत के हिसाब से हम गर्म पानी या गर्म दूध का यूज़ कर सकते हैं, पर आज हमने Paneer बनाया था तो जो पानी बच गया था वही पानी का मैंने यूज़ किया है। तो हम पानी थोड़ा-थोड़ा ऐड करेंगे और अच्छे से मसल कर आटा लगाएंगे, जिससे जो हमने दूध को फाड़ के ऐड किया था वो भी अच्छे से मैश हो जाएगा, जिससे नान हमारी एकदम सॉफ्ट बनेगी। तो देखिए आटा लगकर तैयार है और इतने आटे के लिए मैंने Paneer का वन फोर्थ कप पानी का यूज़ किया था। अब आटे को हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। तो देखिए यहाँ पंद्रह से बीस मिनट के बाद Paneer भी अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम Paneer के पीस कर लेंगे। तो पीस आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े कर सकते हो और ये Paneer को आप चाहो तो तीन से चार दिन के लिए भी स्टोर कर सकते हो। तो देखिए आपको मैं पास से भी दिखा रही हूँ, Paneer एकदम सॉफ्ट बना है। तो इसे अभी हम सब्जी के लिए छोटे टुकड़ों में कट करेंगे। तो देखिए यहाँ मैंने सारे Paneer के टुकड़े कर दिए हैं। एक Paneer के पीस को आपको मैं पास से भी दिखा रही हूँ। देखिए प्रेस करने से ही पता चल जाएगा कि Paneer कितना सॉफ्ट बना है। अब सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक अमेरिकन भुट्टा लिया है, जिसके हम इस तरह के सारे दाने निकाल देंगे। आप चाहो तो रेडीमेड स्वीट कॉर्न का भी यूज़ कर सकते हो। तो देखिए यहाँ मैंने एक भुट्टे के सारे दाने निकाल दिए हैं और ये डेढ़ कप है। तो देखिए यहाँ डेढ़ कप में से हम आधा कप कॉर्न को ग्राइंड करेंगे और एक कप कॉर्न को हम बॉईल करेंगे। तो कॉर्न बॉईल करने के लिए मैंने यहाँ डेढ़ कप पानी गर्म करने के रख दिया है। अब इसमें आधी टीस्पून नमक, आधी टीस्पून चीनी और वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और एक कप स्वीट कॉर्न को भी ऐड कर देंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे बॉईल कर लेंगे। तो देखिए पाँच से सात मिनट में स्वीट कॉर्न अच्छे से उबल गए हैं। तो अब गैस बंद कर देंगे और गर्म पानी निकाल देंगे और आधा कप स्वीट कॉर्न को मैंने ग्राइंड भी कर दिया है। और सब्जी में ऐड करने के लिए मैंने यहाँ आधा कप दही को अच्छे से फेंट लिया है। अब सब्जी बनाने के लिए पैन में एक टेबलस्पून घी और एक टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे। ऑयल और घी हल्का गर्म हो जाने के बाद आधी टीस्पून रोस्टेड जीरा पाउडर और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची ऐड करेंगे। आधी टीस्पून सूंठ पाउडर और वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करके अच्छे से सौते कर लेंगे। और इसमें हम दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक कट करके ऐड करेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर टमाटर को भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए तब तक हम सौते कर लेंगे। तो देखिए टमाटर सॉफ्ट करने के लिए आप चाहो तो इस तरह चम्मच से भी थोड़ा प्रेस कर सकते हो। तो देखिए टमाटर हल्के सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें आधी टीस्पून धनिया जीरा पाउडर और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। और ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का यूज़ नहीं किया है। अब इसमें एक बारीक कटा हुआ कैप्सिकम ऐड करेंगे। कैप्सिकम को भी हम इस तरह टमाटर के साथ में बाद में ही ऐड करेंगे, पहले हम ऑयल में ऐड नहीं करेंगे, नहीं तो कैप्सिकम ज़्यादा पक जाएगा। तो हमें हल्का क्रंची रखना है। अब जो हमने आधे कप स्वीट कॉर्न को ग्राइंड करके रखा था वो भी ऐड करेंगे और इसे भी हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से सौते कर लेंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है। अब अच्छे से सौते हो जाने के बाद जो हमने आधा कप दही को फेंट के रखा था वो भी ऐड कर देंगे और दही को भी हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पका लेंगे। और जब भी हम स्वीट कॉर्न की पेस्ट ऐड करें तब टेम्परेचर थोड़ा डाउन रहता है, तब भी हम दही ऐड कर देंगे, जिससे दही फटेगा भी नहीं। और दही ऐड करने के बाद साथ में मैंने एक टीस्पून नमक भी ऐड कर दिया था। अब दही अच्छे से पक जाने के बाद इसमें एक टीस्पून चाट मसाला पाउडर और एक टीस्पून पाव भाजी मसाला ऐड करेंगे। अगर आपके पास पाव भाजी मसाला पाउडर नहीं है तो आप आधी टीस्पून गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर सकते हो। अब सारे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसाले को पकाने के लिए हम ढककर एक से डेढ़ मिनट के लिए पकने देंगे। तो देखिए एक से डेढ़ मिनट के बाद ढक्कन खोल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए सब्जी के लिए हमें ग्रेवी अलग से पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब जो हमने एक कप स्वीट कॉर्न को बॉईल करके रखा था वो भी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स करके दो से तीन मिनट के लिए सौते करेंगे। साथ में हम आधा कप पानी भी ऐड करेंगे। तो मैंने पानी को मिक्सर ग्राइंडर में रिंस करके ले लिया था, वो भी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमें सब्जी में ज़्यादा पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब सब मिक्स करने के बाद इसमें एक टीस्पून चीनी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप चीनी की मात्रा कम करना चाहो या स्किप करना चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। अब ढककर वापस हम दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। तो दो से तीन मिनट के बाद ढक्कन खोल देंगे और एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे स्वीट कॉर्न में अच्छे से टेस्ट आ जाएगा। अब साथ में हमने जो Paneer घर पर बनाया था उसके क्यूब ऐड कर देंगे। एक टेबलस्पून मलाई भी ऐड करेंगे और एक टीस्पून कसूरी मेथी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हम Paneer इस तरह बाद में ही ऐड करेंगे जिससे Paneer चुई नहीं होगा। तो अब सब अच्छे से मिक्स करने के बाद वापस हम सिर्फ एक से डेढ़ मिनट के लिए ढककर पकने देंगे, जिससे Paneer भी सॉफ्ट हो जाएगा और Paneer में सब्जी का अच्छे से टेस्ट भी आ जाएगा। तो डेढ़ मिनट के बाद ढक्कन खोल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब लास्ट में हम दो टीस्पून जितना नींबू का रस निचोड़ देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। नींबू का रस आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। देखिए हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। अब हम नान के लिए आटा चेक कर लेंगे तो आधी टीस्पून ऑयल डाल देंगे और आटे को एक बार चिकना करके अच्छे से मसल देंगे। तो देखिए आटा अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें से हम मीडियम साइज़ की लोई बनाएंगे। तो इतने आटे में से हम 10 से 12 नान बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह की मीडियम साइज़ की लोई लेना है और इसे हम बिना सूखा आटा ही बेलेंगे। तो नान को हम ओवल शेप में बेलेंगे, आप चाहो तो राउंड भी बेल सकते हो। तो आपको जैसी पसंद है वैसे बेलेंगे और बहुत ज़्यादा पतली नहीं बेलेंगे, ना ज़्यादा मोटी बेलेंगे। तो इस तरह मीडियम थिक रखेंगे और अब ऊपर से थोड़े काले तिल इस तरह स्प्रिंकल कर देंगे और एक बार बेलन से बेल देंगे जिससे तिल अच्छे से चिपक जाएंगे। और अब उल्टा करके पीछे की साइड हम थोड़ा गिल्ला हाथ से पानी स्प्रेड कर देंगे और इसे अभी हम रोस्ट करेंगे। तो रोस्ट करने के लिए मैंने आयरन के तवे का ही यूज़ किया है। तवा अच्छे से गर्म होना चाहिए और गैस की फ्लेम भी मीडियम टू हाई रखेंगे। इस तरह ऊपर से थोड़ा फूल जाने के बाद हम तवे को इस तरह उल्टा करके नान को मीडियम टू हाई फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। तो देखिए जैसे जैसे रोस्ट करेंगे वैसे नान फूल जाएगी और अच्छे से रोस्ट हो जाएगी। अगर आप नान को इस तरह रोस्ट करना चाहो तो गैस पर भी रोस्ट कर सकते हो, पर ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो देखिए बैक साइड भी आप देख सकते हो कि नान अच्छे से रोस्ट हो गई है। अब गर्मा गर्म नान के ऊपर हम थोड़ा सा घी डालकर स्प्रेड कर देंगे जिससे नान और भी सॉफ्ट हो जाएगी। और इसी तरह हम दूसरी नान को भी तवे पे डालकर रोस्ट कर लेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और इस तरह ऊपर से थोड़ी फूल जाने के बाद तवे को हम उल्टा कर देंगे और सारी बाजू से हम नान को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तो आज हमने जो सब्जी बनाई है वो तीन से चार लोग को सर्व कर सकते हैं। अब गर्मा गर्म नान को हम सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे।
बहुत ही मज़ेदार चौमासा के लिए गर्मा गर्म कॉर्न पनीर तवा फ्राई सब्जी और आटे की नान बनकर तैयार है। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो आप भी डिनर के लिए एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगी।
Thank you so much for watching.